ट्रेड लाइसेंस में मेर ने दी दुकानदारों को राहत पंजाब व्यपार मंडल ने जताया अभार नगर निगम की तरफ से ट्रेड लाइसेंस फीस 31 मार्च तक रेन्यू ना करवाने वालों को एक अप्रेल से एक हजार फिक्स और रोजाना सो रुपे जुर्माना लगाय जा रहा है इस भारी भरकम जुर्माने का सभी दुकानदारों की तरफ से विरोध किया जा रहा था पंजाब व्यपार मंडल की तरफ से मेर करमजीत सिंग रिंटू को मामले से अफगत करवा कर दुकानदारों को राहत देने का अनुरोध किया गया था मेर ने व्यपारियो से देरी कर चुके दुकानदारों को अधकम जुर्माना राशी से ट्रेड लाइसेंस रेन्यू हो जाएगा वो पारमेंडल वल्लों एक डिमांड आई सी या जैसी उस देर ते गंग भी उतना सोचन तो बाद ट्रेड लाइसेंस नू लेके 500 पया ट्रेड लाइसेंस दी फीस है और वो दा 100 पया पर डेदा जड़ा उन्हों पेनल्टी लाग रही सी और वो एक साल जड़ा ट्रेड लाइसेंस लेट हो गया उन्हों कटो कट साड़े सेंती है जार पया दी पेनल्टी लाग रही सी तो अज उना नो वो सारी वेव किती गई है और बिना पेनल्टी तो जड़ी नॉमिनल प्राणी पेनल्टी लग दी उन्हों ही लगेगी सौर पया डेली नहीं लगेगी और हर एक लाइसेंस ओल्डर नो जधा एक साल भी ट्रेड लाइसेंस लेट हो या नो संती यार पैदी यसे रिलेट दिती है और पेनल्टी वेव किती है तो जड़े नमें ट्रेड लाइसेंस बन गयों बिना पेनल्टी तो बन चाहूंदे और आज जैसे अपने शेरियां नो जन्ने में इंट्रिपनियोर ने उना सारे नो एक बहुत वड़ी राहत देती है कि कटो कट एक साल दी जड़ी पेनल्टी एक इंडिविजल दी हो सेंती यह अर्पया एक पर्सनल एक इंडिविजल वास्ते सी माव की तवा सो म अज अपने शेर वासियां वास्ते शेर दे दुकान दर वास्ते वो पारियां वास्ते अज बहुत वड़ी एक राहत दालानी है